और ये बात करेंगे आज की सबसे बड़ी खबर की, राजधानी दिल्ली से बड़ी खबर, जहां आज नीति आयोग की बड़ी बैठक होनी है, जिसमें शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री yogi adityanath दिल्ली निकल चुके हैं और दिल्ली में इस समय मौजूद है, पहुंच चुके हैं दिल्ली। एक बड़ा अपडेट आपको दे रहे हैं, मुख्यमंत्री दिल्ली में है। नीति आयोग की बैठक में सीएम योगी शामिल हो रहे हैं। इस बैठक की अध्यक्षता pm modi कर रहे हैं। नीति आयोग की ये बैठक नौवीं बार हो रही है, जिसमें प्रदेश के मुख्यमंत्री शामिल होते हैं। हालांकि विपक्ष के कई राज्यों ने नीति आयोग की बैठक का बॉयकॉट कर दिया है। बहुत सारे विपक्ष के जो मुख्यमंत्री हैं वहां, वहां से मुख्यमंत्री जो हैं आज की नीति आयोग की बैठक में शामिल नहीं हो रहे हैं। लेकिन आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं, मुख्यमंत्री yogi adityanath दिल्ली पहुंच चुके हैं बैठक में शामिल होने के लिए। नौवीं नीति आयोग की बैठक में मुख्यमंत्री yogi adityanath दिल्ली पहुंचे हैं। यूपी सदन से ये लाइव तस्वीरें आप तक पहुंचा रहे हैं। मुख्यमंत्री yogi adityanath इस समय दिल्ली में मौजूद हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में नीति आयोग की बैठक में शामिल होने के लिए दिल्ली पहुंच चुके हैं। लगभग सभी राज्यों के मुख्यमंत्री जो हैं इस बैठक में शामिल होंगे, लेकिन कई कांग्रेस शासित या फिर इंडिया गठबंधन शासित जो राज्य हैं वहां के मुख्यमंत्रियों ने इस बैठक में शामिल होने से इनकार कर दिया है, बॉयकॉट कर दिया है। लेकिन आज की यह बैठक बहुत महत्वपूर्ण है, जिसमें देश का सबसे बड़ा सूबा उत्तर प्रदेश, वहां के मुख्यमंत्री yogi adityanath शामिल होने के लिए दिल्ली पहुंच चुके हैं। दिल्ली से सीधी तस्वीरें आप तक पहुंचा रहे हैं। उत्तर प्रदेश भवन से आ रही हैं सीधी तस्वीरें। मुख्यमंत्री पहुंच चुके हैं दिल्ली। ये कारवां जो है आगे बढ़ रहा है, क्योंकि आज की जो नीति आयोग की बैठक है, नौवीं बैठक ये नीति आयोग की है, जिसके ऊपर सभी की निगाहें टिकी हुई हैं। सीएम योगी दिल्ली में मौजूद हैं। कई बड़े नेता भी आज दिल्ली में जो मौजूद हैं इस बैठक में शामिल होने वाले हैं। ये भी जानकारी आपको दे देते हैं कि इसके अलावा कई और आज बैठकें होने वाली है दिल्ली में, जिसमें मुख्यमंत्री yogi adityanath शामिल होंगे। गवर्निंग काउंसिल की बैठक होगी। cm yogi pm modi के साथ मुलाकात कर सकते हैं, ये भी सोर्सेज के हवाले से एक बड़ी जानकारी आ रही है। bjp के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda और गृह मंत्री अमित शाह भी आज मुख्यमंत्री yogi adityanath के साथ मुलाकात कर सकते हैं। फिलहाल मुलाकात का समय तय नहीं है, लेकिन यह संभव है कि मुलाकात jp nadda और गृह मंत्री अमित शाह के साथ मुख्यमंत्री yogi adityanath करें। बहरहाल ये बड़ी तस्वीर आपको दिखा रहे हैं और खबर आपको बता रहे हैं, आज देश की राजधानी दिल्ली के अंदर बड़ी बैठक होने जा रही है। नीति आयोग की ये बैठक, जहां पर शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री yogi adityanath पहुंच चुके हैं। इसके अलावा जो कई और बैठकें आज होने जा रही हैं, उन सभी बैठकों में मुख्यमंत्री शामिल होंगे। और जो जानकारी मिल रही है सोर्सेज से, वो जानकारी ये भी है कि मुख्यमंत्री गृहमंत्री अमित शाह के साथ मुलाकात करेंगे, साथ ही पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda के साथ भी मुख्यमंत्री की मुलाकात होनी संभव है। हालांकि अभी तय समय कोई तय नहीं है, इसके ऊपर कोई जानकारी नहीं है, लेकिन मुलाकात संभव है, इसकी जानकारी पूरी है। लोकसभा चुनाव के परिणामों के बाद और आगामी चुनावों को देखते हुए, साथ ही बजट जो पेश किया गया है उसको देखते हुए हर एक मुद्दे के ऊपर नीति आयोग की बैठक में संभवतः चर्चा होनी है।
ये बैठक कई मायनों में अहम हो जाती है। इस पर और जानकारी हमारे सहयोगी पवन गौड़ देंगे, जो कि इस समय दिल्ली से हमारे साथ लाइव मौजूद हैं। पवन गौड़, बहुत महत्वपूर्ण है नीति आयोग की नौवीं बैठक। देखिए, देश का सबसे बड़ा सूबा उत्तर प्रदेश, जहां के मुख्यमंत्री इस समय दिल्ली पहुंच चुके हैं। आप इस समय की अपडेट्स दे दीजिए, क्योंकि तस्वीरें तो हम दिखा रहे हैं दिल्ली से जो आ रही हैं। उत्तर प्रदेश भवन से मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ पहुंचे हुए हैं। ताजा अपडेट दीजिए, बैठक कितने बजे शुरू होने वाली है जिसका विपक्ष ने बॉयकॉट कर रखा है? कौन कौन दिल्ली में इस समय मौजूद है बैठक में शामिल होने के लिए?
देखिए, अब से थोड़ी देर पहले उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जो है यूपी सदन से राष्ट्रपति भवन के लिए रवाना हो गए हैं। दस बजे नीति आयोग की जो नौवीं गवर्निंग काउंसिल की जो बैठक है वो शुरू होगी। इस बैठक में पूरे देश भर के मुख्यमंत्रियों को शामिल होना होता है। हालांकि राजनीतिक कारणों के चलते जो इंडिया गठबंधन के या कहें खासकर कांग्रेस के जो कई सारे जो मुख्यमंत्री हैं वो इस बैठक में शामिल नहीं होंगे। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अब से थोड़ी देर के अंदर राष्ट्रपति भवन पहुंच जाएंगे। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री भी राष्ट्रपति भवन पहुंच जाएंगे, नीति आयोग की बैठक में शामिल होंगे। अगर बैठक के एजेंडे की बात करें तो दो तक विकसित भारत बनाने का जो लक्ष्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रखा है, जो एजेंडा है, उसको कैसे प्राप्त किया जाए, उसकी दिशा में आगे कैसे बढ़ा जाए, किस तरह से राज्य और केंद्र सरकारों के बीच में समन्वय अधिकतर अधिकतर रूप में स्थापित करके उसको आगे बढ़ाया जाए, राज्यों, क्योंकि राज्यों के विकास के माध्यम से ही पूरे भारत का समग्र विकास हो सकता है। उसको लेकर हमेशा प्रधानमंत्री लगातार बात भी करते हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की, तो उसको लेकर लगातार किस तरह से एक विजन तैयार किया जाए उसको लेकर चर्चा होगी। उत्तर प्रदेश चूंकि देश का सबसे बड़ा राज्य है यहां, तो ऐसे में बहुत जरूरी हो जाता है उत्तर प्रदेश का समग्र विकास। तो उत्तर प्रदेश में किस तरह से केंद्र की योजनाएं जमीन तक पहुंचाई जाए, किस तरह से जो अभी तक पिछड़े जिले हैं जिन पर लगातार केंद्र सरकार पिछले सात आठ साल से लगातार काम कर रही है, उनकी क्या स्थिति है, उनको आगे और आगे कैसे बढ़ाया जाए, जहां जिन जिलों में पहले से विकास काम चल रहे हैं उनको और तेजी से कैसे कराया जाए, तमाम तरह की, चाहे वो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की बात हो या फिर रोजगार की बात हो या फिर अन्य तरह के विकास विकास करने वाले कामों की बात हो, तो उनको कैसे आगे बढ़ाया जाए, कैसे उनमें तेजी लाई जाए, उन सब विषयों को लेकर चर्चा होगी। उसके साथ साथ अगर राज्य को कहीं कोई समस्या भी आ रही है किसी योजनाओं के इंप्लीमेंटेशन में या कुछ कामों में, तो उसको लेकर राज्य भी अपनी अपनी बातें रखते हैं कि उनको किस तरह से केंद्र सरकार से सहयोग चाहिए, केंद्र सरकार के किस विभाग से किस तरह की उनकी मांग है, या इस, इस काफी सारे विषयों को लेकर इस नीति आयोग की बैठक में चर्चा होगी। खासकर उत्तर प्रदेश चूंकि बहुत बड़ा राज्य है, देश का जनसंख्या के लिहाज से कहें सबसे बड़ा राज्य है, तो ऐसे में पूरे उत्तर प्रदेश का विकास कैसे हो उसका खाका भी जो है मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ अपने नीति आयोग की बैठक में रखेंगे। कौन कौन सी योजनाएं जो है राज्य की वो चल रही हैं, जिस तरह से यूपी के विकास के लिए किस तरह से केंद्र की मदद की जरूरत है, उन सब विषयों को लेकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ आज की बैठक में चर्चा करेंगे।
ओके, बहुत शुक्रिया आपका जानकारी के लिए।
और ये बढ़ते हैं आगे, आपको बताते हैं कि नीति आयोग की बैठक के बाद दिल्ली में ही bjp मुख्यालय में bjp शासित राज्यों के सीएम और डिप्टी सीएम की भी बैठक होने जा रही है। ये एक बड़ा अपडेट आपको दे रहे हैं। इसमें मुख्यमंत्री yogi adityanath शामिल होंगे, उनके साथ ही दोनों डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक और keshav prasad maurya भी बैठक में शामिल होंगे। बैठक में शामिल होने के लिए दोनों डिप्टी सीएम दिल्ली में मौजूद रहेंगे और इस समय का अपडेट ये है कि सीएम, डिप्टी सीएम keshav prasad maurya दिल्ली पहुंच चुके हैं।